Hello friends, welcome back to the channel. In today's video, we are going to discuss the lesson Our Friends Animal Class 3 EVS का ये लेसन। पहले मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, फिर इस लेसन से जुड़े कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स शेयर करूंगी और सबसे एंड में हम करेंगे इस लेसन के क्वेश्चन आंसर्स को। तो वीडियो को पूरा देखिए जिससे कि आप इस लेसन को अच्छे से समझ पाओ। The children in the class were startled on hearing the sound tuck. The sound came from the ceiling fan. Kalyani shouted, Look, look, a bird is hurt. Peter got up at once and picked up the bird. It was in pain. तो बच्चों, घटना कहाँ की है? एक क्लासरूम की है। यहाँ पर क्या होता है कि टक की आवाज़ सुनकर जितने भी क्लास में बच्चे बैठे हैं सभी चौंक जाते हैं। आवाज़ कहाँ से आ रही है? तो छत पे लगे पंखे से आई थी। कल्याणी चिल्लाई, देखो देखो, उस कोने में देखो, चिड़िया पंखे से कट कट गई है। अब पीटर क्या करता है, झट से उठा और चिड़िया को उठा लाया। चिड़िया तड़प रही थी। आगे देखते हैं बच्चों, Navjot and Ali quickly brought water in a bowl. Peter lovingly patted the bird. They held the bowl to the bird's beak. It drank a little water and slowly started flapping its wings. Navjot told all the children to move back. They noticed that the bird was trying to fly in a while. The blur, the bird flew away. तो बच्चों, यहाँ क्या होता है कि नवजोत और अली जल्दी से जाकर एक कटोरी में पानी ले आते हैं और पीटर ने चिड़िया को प्यार से सहलाया। पानी की कटोरी चिड़िया की चोंच के पास लगाई गई। चिड़िया ने थोड़ा सा पानी पिया। पानी पीकर वो धीरे धीरे अपने पंख फड़फड़ाने लगी। नवजोत ने सभी बच्चों को पीछे हटने के लिए कहा और उन्होंने क्या देखा? उन्होंने देखा कि चिड़िया धीरे धीरे उड़ने की कोशिश कर रही है। तभी फुर्र की आवाज के साथ चिड़िया बाहर उड़ गई। Next day the children saw a bird circling above them in their classroom. The children tried to find out whether it was the same bird that was hurt the previous day. They quickly switched off the fan and started to clap. अब अगले दिन बच्चों ने क्या देखा, एक चिड़िया कमरे में चक्कर लगा रही है। बच्चों ने पहचानने की कोशिश की कि क्या वो वही चिड़िया है जो कल आई थी और वो कट गई थी। उन्हें लगा कि अब ये वही है, तो उन्होंने जल्दी से क्या किया, पंखा बंद कर दिया और क्लैपिंग करना शुरू कर दिया। उन्होंने ताली बजाना शुरू कर दिया। अब चलो यहाँ पर put the sentences in the correct order. In sentence को आपको करेक्ट ऑर्डर में लिखना है। Peter lovingly patted the bird. Children saw a bird circling on their classroom. Navjot and Ali quickly brought water in a bowl. The bird flew away The bird hurt itself with the fan. तो चलो आशा करती हूँ ये वाला आप अपने से करोगे और मैं आंसर सारे लास्ट में कराऊंगी। अब यहाँ पर शंकर बहुत खुश था। क्यों? Shankar was happy a cat had given birth to four kittens in the courtyard of his house. He started spending his friend time with them. तो शंकर बहुत खुश था क्योंकि उसके घर के आंगन में बिल्ली ने चार बच्चे दिए थे। वह अपना खाली समय अब वहीं बिताने लगा। One morning Shankar was woken up by the cat's cry. Do you know how a cat cries? आपको पता है बच्चों बिल्ली कैसे रोती है? एक सुबह बिल्ली के रोने की आवाज़ से उसकी नींद खुल जाती है और वो भागता है कहाँ? आंगन की ओर। He ran towards the courtyard. He saw that cat was crying and cuddling its three kittens. One of the kitten was missing. He went outside and found Malini patting a kitten. Shankar called Malini into his courtyard. Malini saw the cat crying. What do you think Malini would have done? अब बच्चों यहाँ पर क्या होता है कि एक सुबह जब शंकर उठता है तो उसे बिल्ली के रोने की आवाज़ आती है। अब आप सोचो कि बिल्ली रोती कैसे होगी, कभी आपने सुना है बिल्ली को रोते हुए? तो ये जैसे ही सुनी आवाज़ बिल्ली के रोने की, वो भागता है आंगन की ओर। देखा तो बिल्ली अपने तीन बच्चों के साथ चिपक कर रो रही है और एक बच्चा गायब था। बाहर जाकर देखा तो मालिनी बिल्ली के बच्चे को सहला रही थी। अब शंकर ने मालिनी को घर के आंगन में बुलाया। मालिनी ने रोते बिल्ली को रोते हुए देखा। अब सोचो मालिनी ने क्या किया होगा। अब भोली मीनू की गाय है। देखो बच्चों यहाँ पर एनिमल्स को भी फीलिंग होती है, उनको उन्हें भी सेंस होता है, वो सेंसिटिविटी को फील करते हैं। अगर आप उनसे प्यार करते हैं तो एनिमल भी को भी समझ आता है कि आप उनसे प्यार कर रहे हैं। अब आगे जो देख रहे हैं वो भोली की ही कहानी है। Bholi is Meenu's cow. Meenu takes Bholi to the field to graze daily. One day a speeding scooter hit Bholi's Bholi and hurt her leg. The wound was bleeding heavily. What will people in Meenu's family do? Chandu Dhobi. अब यहाँ पर देखो बच्चों, भोली मीनू की गाय है। मीनू रोज सुबह भोली को मैदान में चराने ले जाती है। एक दिन तेजी से आते हुए एक स्कूटर से क्या हुआ, भोली को चोट लग जाती है। चोट से खून निकल रहा था। अब मीनू के घर के लोग क्या करेंगे बच्चों? तो ऐसे कंडीशन में अगर गाय बीमार होती है तो उनकी मरहम पट्टी की जाती है, और अगर ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, ज़्यादा तकलीफ हो रही है, तो ऐसे में जो जानवरों के डॉक्टर होते हैं, जिसे हम वेटनरी डॉक्टर कहते हैं, उन, उनको बुलाया जाता है या फिर उनके पास हम लेकर जाते हैं। Chandu Dhobi looks after his donkey very well. The donkey too does a lot of work, his lot of his work.
Look at the pictures and write what are are the things that Chandu does for his donkey. अब चंदू धोबी है और अपने गधे का बहुत ध्यान रखता है और गधा भी उसके बहुत सारे काम करता है। अब यहाँ पर आप इन चित्र को देखो और लिखो कि चंदू अपने गधे के लिए क्या-क्या कर रहा है। आप पहले चित्र में देख रहे हो चंदू अपने गधे को नहला रहा है, फिर वो अगले चित्र में उसे खिला रहा है, अगले चित्र में वो उसे पानी पिलाता है और उसके अगले चित्र में उसकी पूजा भी कर रहा है। अब आपको पता है क्या आपके आस पड़ोस में कोई पालतू जानवर है या फिर आपके घर में है? अगर है तो कौन सा, ये आपको कमेंट में ज़रूर लिखना है। और अगर आप उसको किसी प्यार से, नाम से, किसी नाम से पुकारते हो अपने पेट को, तो किस नाम से पुकारते हो? तो इन सारे सवालों के जवाब हम करेंगे अपने वीडियो के एंड में। चलिए हम आगे चलते हैं, वीडियो में आगे चलते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर कुछ जानवरों को पालते हैं और उनकी देखभाल भी करते हैं। तो आप यहाँ लिखो कुछ ऐसे जानवर के नाम और उसकी देखभाल करते हैं वो हमें क्यों, अगर आप पालते हो तो जैसे कि आप डॉग को पालते हो, डॉग क्या करता है, हमारी रक्षा करता है, प्रोटेक्ट करता है। कोई जब बाहर से हमारे घर में आता है तो उसको देखकर वो भूंकता है, कोई चोर होता है उसे देखकर वो भूंकता है। अगर गाय को पालते हो तो वो दूध देती है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, हम लोग किस एनिमल्स को पालतू बनाते हैं, पेट कैसे एनिमल्स को बनाते हैं, तो जो हम हम उनकी देखभाल करते हैं, उन्हें पालते हैं और इसके बदले वो जीव क्या करते हैं, हमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें देती है। तो एनिमल्स जो होते हैं वो हम आपस में हम एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। अब देखो बच्चों, बर्ड बाथ यानी कि पक्षियों का प्याऊ। अब आपको क्या करना है, आपको एक छोटा सा चौड़े मुंह का बर्तन लेना है और उसको रस्सी से बांधकर, जैसे इस तस्वीर में लटक रहा है ना वैसे लटकाओ। अब उस बर्तन में पानी डालकर किसी भी जगह पे टांग दो या फिर किसी पेड़ की टहनी में टांग दो। उसमें रोज पानी भरो। अब देखो कि पानी पीने के लिए कौन-कौन से बर्ड्स वहाँ आते हैं। क्या आपको पता है कि पानी की ज़रूरत आपको भी है और जानवरों को भी? कुछ ऐसी ही चीज़ें हैं जिसकी ज़रूरत आपको और जानवर दोनों को होती है। आपने अगर खाना, अगर आप खाना खाते हो तो जानवर भी खाना खाते हैं। कभी आपने किसी जानवर को खाना खिलाया या फिर खाते हुए देखा है? तो चलो आपको एक तालिका, यहाँ पे एक टेबल बनानी है जिसमें आपको लिखना है कि आपने किसी एनिमल को फेड किया है और वो क्या खाते हैं। तो ये क्वेश्चन आंसर्स यहाँ पे हमको करने हैं। तो ये था हमारा लेसन। अब चलते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स पे, लेकिन इस लेसन से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो मैं आपको बताऊंगी। अब ये सुंदर सी तस्वीर है जिसका नाम है रानी का बाग। रानी का बाग, अब यहाँ पे रानी का बाग जो है, रानी की का garden. The gardener was brought mangoes from the queen's garden. अब क्या होता है, रानी के बाग से माली आम के टोकरे लाए हैं।
अब इतने सारे आम, बहुत खूब। महारानी जी, अगर पक्षी ना खाते तो आम इससे दुगने होते, माली बताता है। फिर रानी कहती है, क्या कहा, पक्षी आम खा गए? तुमने पक्षियों को बाग में क्यों आने दिया? माली कहता है, गलती हो गई महारानी जी, अब किसी पक्षी को नहीं आने देंगे। अब अगली बार क्या होता है, रानी बहुत अगले साल गुस्से में आ जाती है, पहले से भी कम आम, पक्षियों को बाग में आने से रोका क्यों नहीं? अगले साल जब काम कम आते हैं तो रानी गुस्से में आ जाती है। अब माली बताता है कि रोका था महारानी जी, एक भी पक्षी नहीं आने दिया इस पर इस बार तो फलों को कीड़े लग गए। अब पक्षी होते तो कीड़ों को खा लेते और इतने फल खराब नहीं होते। तो इससे क्या होता हम समझ आता है बच्चों कि जो पक्षी होते हैं वो किस तरह से रक्षा करते हैं और हमारे लिए बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिट वो हमें देते हैं। तो आपने देखा बच्चों कि किस तरह से माली ने पक्षियों को बाग में आने से रोका तो फल और भी कम हो गए। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो चिड़िया होती थी वो आती थी तो कई सारे छोटे-छोटे कीड़ों को खा लेती थी जो उन, उन फलों को खराब करते थे। लेकिन इस साल जब चिड़िया को रोका गया तो वो सारे कीड़े, कीड़ों ने फसल को यानी कि आम को खराब कर दिया। तो हमारे जो एनिमल्स होते हैं वो हमारे फ्रेंड्स भी होते हैं, हमारी कई तरह से मदद करते हैं। चलिए अब इस लेसन से जुड़े कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट आपसे शेयर करती हूँ। So pets are animals we love, we keep them in our house like dog, cat, parrot, pigeon, rabbit and fish are pet animals. कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं बच्चों जैसे कि कुत्ता, बिल्ली, तोते, कबूतर, खरगोश, मछलियाँ, ये सारी चीज़ें पेट एनिमल्स होती हैं। पेट किसे कहा जाता है? जिनसे हम प्यार करते हैं और उन्हें अपने साथ अपने घर के अंदर रखते हैं। डॉग गार्ड्स आवर हाउस. अब डॉग कुत्तों को क्यों रखा जाता है? कुत्ते क्या करते हैं? हमारी, हमारे घरों की रक्षा करते हैं। Dog lives in a kennel. Dog जिस घर में रहते हैं उन्हें कहा जाता है कैनल। अब ये आप देख रहे हो और rabbit. Rabbit lives in a hutch. खरगोश जो होते हैं वो इस तरह के हच में रहते हैं। Parrot lives in cages. आपने अगर तोतों को पाला होगा तो ये रहते हैं केज के अंदर, इस तरह से पिंजड़े होते हैं उसके अंदर रहते हैं। Pet fishes live in aquarium. अगर आपने भी फिश को पाला है अपने घर में तो आप अपने घर में उसके लिए एक्वेरियम रखते हैं और जिसमें फिश को रखा जाता है तभी वो जीवित रहेंगे।
तो आपने देखा कि ये सारे पेट एनिमल्स हैं जिनसे हम प्यार करते हैं। रैबिट है, फिश है, छोटे से इसे चूहा कहा जाता है, या फिर बिल्ली है, तोते हैं, ये सारे पेट्स होते हैं। अब हम जानते हैं कुछ यूज़फुल एनिमल्स के बारे में। यूज़फुल एनिमल्स जैसे कि आप देख रहे हो, ये क्या है? काउज। और काउ हमें क्या देती है? ये हमें मिल्क देती है। काउ गिव्स अस मिल्क, तो हमारे लिए बहुत यूज़फुल है। सोचो अगर आ, काउ गाय दूध ना दे तो आप दूध कैसे पियोगे? ये देखो तस्वीर में जो दिख रहा है वो है ऑक्स, यानी कि बैल। बैल क्या करता है? ऑक्स पुल्स द कार्ट. बैल से बैलगाड़ी खींची जाती है। अब देख रहे हो आप जो ये क्या है? Honey bee. Honey bee gives us honey, और हनी आपको बहुत पसंद है क्योंकि वो बहुत मीठा होता है। तो अगर हनी बी ना हो तो आपको हनी ना मिले, तो कितनी इंपॉर्टेंट है ये हमारे लिए और कितनी यूजफुल है। अब देखो ये फिश, फिश को क्या करते हो आप? मीट की तरह यूज़ करते हो। फिश को खाया भी जाता है, तो जिससे हमें क्या मिलता है? मीट मिलता है, और कई सारी इसमें विटामिन्स होती है, ओमेगा थ्री होती है जो हमारी बॉडी को। और ये क्या है? ये है फिश, यानी कि मछली। मछली से हमें क्या मिलता है? तो मछली हमें मछली मछली से हम मीट मिलता है। और आप शायद अपने घरों में अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो इसे खाया भी जाता है, और इसमें कई सारे विटामिन और मिनरल्स होते हैं मछली में। हेन गिव्स अस एग्स, तो मुर्गियों से हमें अंडे मिलते हैं। सो, अब यहाँ से ध्यान से देखो बच्चों, cats and dogs are most popular pets. सबसे ज़्यादा जो कैट्स और डॉग्स होते हैं वही पाले जाते हैं। Birds rank next in popularity. So ये कुछ कॉमन फैक्ट्स हैं जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। सबसे ज़्यादा कुत्ते और बिल्लियों को पाला जाता है और उसके बाद चिड़ियों की बारी आती है। बर्ड्स जो होता है कम लोकप्रिय होता है, सबसे ज़्यादा लोकप्रिय कुत्ते और बिल्ली होते हैं पेट के लिए। A pet is a responsibility as well as a companion. अब पेट्स को पालना इतना आसान नहीं है, वो जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उतने ही अच्छे वो कंपेनियन होते हैं, हमारे दोस्त भी होते हैं। Keeping a pet means keeping a promise to love and care for it. अगर आप आज डिसाइड करते हो कि आप अपने घर में एक पेट लाओगे तो इसका मतलब सिर्फ पेट लाना नहीं होता, बल्कि आप अपने आप से प्रॉमिस कर रहे हो कि आप उसको प्यार करोगे और उसकी केयर करोगे। Do you know how do you take care of your pets? तो देखो अपने जो पेट होते हैं आप उसकी केयर कैसे करते हो? तो उसके जो सराउंडिंग्स है उसको क्लीन रखते हो, उनको अच्छे फ्रेश फूड देते हो खाने को, इसके अलावा उन्हें साफ पानी पीने को देते हो, और क्या करते हो, उन्हें time to time veterinary doctor के पास ले जाते हो उसके चेकअप के लिए। सो, यहाँ पर we can take care of birds by making birds bath. तो इस तरह से आप एक लगा करके घड़े जैसा या कोई बर्तन में पानी भरकर आप बर्ड्स बाथ बना सकते हो, जिससे आप चिड़ियों की देखभाल कर सकते हो।
और ये देखो, ये कुछ तस्वीरें हैं, आप इनको देखो, ये हैं फार्म एनिमल्स। अब फार्म एनिमल्स क्या होते हैं, चलो जानते हैं। डॉग, पिग, ये सारे कौन है? फार्म एनिमल्स हैं। कैट, माउस, ये भी फार्म एनिमल्स हैं। चिकन, डक, ये भी फार्म एनिमल्स हैं। गोट और शीप, ये भी फार्म एनिमल्स हैं। काउ एंड हॉर्स, ये भी फार्म एनिमल्स हैं। अब बारी आती है what is your favourite animal, आपका फेवरेट क्या है? सो आई लाइक कैट्स। आप अपनी फेवरेट एनिमल का नाम नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना। Do you like cats? Yes I do. Do you like pigs? क्या आपको पिग पसंद है? No, I don't like pigs. Your pet loves love you very much. Return their love with a lot, lot of affection. आपके जो पेट्स होते हैं वो आपसे बहुत प्यार कर सकते करते हैं और आपको भी बदले में उन्हें क्या करना चाहिए, उनकी बहुत अच्छे से देखभाल करनी चाहिए और उन्हें प्यार देना चाहिए। चलो चलते हैं क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। सो, यहाँ पे पहले सवाल में आपको अरेंज करना था करेक्ट ऑर्डर में। चलो इसे करेक्ट ऑर्डर में क्या कैसे रखेंगे? तो सबसे पहला क्या हुआ, सबसे पहले क्या आया था? The bird hurt itself with a fan. Then Navjot and Ali quickly brought water into a bowl in a bowl and then Peter lovingly patted the bird. The bird flew away. The children saw a bird circling in their classroom. What do you think Malini would have done? Malini would have returned kitten to the cat, क्योंकि मलिनी ने एक किटन को उठा लिया था जिसकी वजह से कैट रो रही थी, तो मलिनी को, मलिनी ने क्या किया होगा, तो उसे वापस रिटर्न कर दिया होगा कैट को। What will you, what will people in Meenu's family do? So they would wash and wound with water and apply the ointment. So यहाँ पर चूंकि वो उससे ब्लड आ रही थी तो मीनू की फैमिली क्या करेगी, उसे ऑइंटमेंट लगाएगी और पहले उसे वॉश करेगी फिर उस पर ऑइंटमेंट लगाएगी। Dhobi Chandu looks after his donkey very donkey very well. The donkey too does a lot of his work. So look at the pictures and write what are the things that Chandu does for his donkey. तो आपने ऊपर की तस्वीर में देखा कि चंदू क्या कर रहा है, makes her donkey to bath, then Chandu gives him grass to eat, Chandu gives him water to drink and Chandu decorates donkey with flowers. Do you or any of your neighbors have a pet? Which one? Yes, dog. What name have you given the pet? तो मैंने अपने पेट का नाम दिया है Harry. What do you do when your pet is hungry? When it is hungry, we give, we give him food to eat. Feeling hot or cold, cold, so we give him blanket to cover up.
teased by someone. So we stop the person from teasing him. Hurt. We apply ointment on the wound. We keep some pet animals at home. We look after them too. In the table below are the name of names of some such animals. Complete the table. चलो अब इस टेबल को कंप्लीट करते हैं। तो पहला है डॉग। डॉग क्या करता है? To take care of the house. Dog को हम क्यों पालते हैं? क्योंकि वो हमारे घर की रक्षा करता है। अगला एनिमल है काउ। काउ को हम क्यों पालते हैं? Because it it gives milk. Horse, horse it pulls the cart. Ox ploughs the field. Hen, it gives eggs. Fish, it is eaten. And rabbit, we love it. Honeybee, it gives us honey. Like us, animal also need water to live. There are many other things which are required by both animals and humans. Write the names of three such things. So क्या ऐसी चीजें हैं जो ह्यूमन और एनिमल सभी को जरूरत है? तो वो है एयर, वाटर और sunlight. Have you ever fed any animal or seen anyone else feeding any animal? If yes, then fill the table. So आपने क्या किसी एनिमल को फेड किया है? तो मैंने एक डॉग को फेड किया और मैंने क्या खिलाया? तो मैंने खिलाया उसे चपाती। I fed a cat milk. I fed a pigeon wheat and a parrot chilies. Do you have these names in your list? Find out what these animals eat. Rat, cockroach, pig, bat, crow, squirrel, monkey, spider, lizard. Rat eats chapati, dough, insects. Cockroach eats insects. Pig eats garbage. Bat eat blood. Crow eat chapati, insects. Squirrel eats chapati, fruits, seed. Monkey eats fruits. Spider eats small insects. Lizard eats mosquitoes. Write the names of animals you have touched. You have not touched, but you can touch and you cannot touch. So, I have touched sparrow, dog, cat, rabbit. I have not touched, but you can touch elephant, horse, camel and cow. And you cannot touch lion, snake, crocodile and tiger. Yes, because these are very dangerous animals. These are wild animals, so we couldn't touch. I hope children you like this video. If you have any doubt, you may write in comment section. We will meet soon in our next lesson with the new, next video. Till then, goodbye and take care. Thanks for watching.